Hello guys, welcome back to another video. So आज जो गाइस हम लॉन्ग टाइम के बाद Rummy Culture पे 101 pool rummy प्ले करने वाला है। एंड गाइस ये गेम प्ले भी काफ़ी इंटेंस होने वाला है क्योंकि यहाँ पे हम सेवन राउंड में इजी विनर बनने वाले हैं। लेकिन ना हम फुल अमाउंट विन कर सकते थे, लेकिन हम जो है ना एक गलती की वजह से इतना अमाउंट विन नहीं कर पाते। खैर कोई नहीं, बात करते हैं इस गेम प्ले। हमारे पास देख सकते हो फर्स्ट राउंड में ओनली सिंगल जोकर है और वैलिड कार्ड भी बहुत ही कम है। सो ओवरऑल हम करेंगे ड्रॉप। ओके एंड यहाँ पे मैं पिछला गेम प्ले देख रहा था, यहाँ पे हमारे 46 पॉइंट लग जाते हैं क्योंकि बंदा जो थोड़ा फास्ट ही डिक्लेयर कर देता, इस वजह से ना हमारे 46 पॉइंट लग के डेड एलिमेंट हो जाते हैं। ओके बंदे ने किंग डिस्कार्ड किया, सो हम करते हैं ड्रॉप। एंड यहाँ पे देखते हैं राइट प्लेयर में से कौन कौन बंदा प्ले करेगा। अगर ये दोनों प्लेयर ड्रॉप कर देंगे यानी कि डीलर और राइट प्लेयर, इसी के साथ बेट इजी स्किप हो जाएगी। लेकिन भाई ये बंदा देखो कितना ही टाइम लगा रहा है। ओके प्ले कर रहा है, कोई नहीं गाइस हम बेट स्किप कर देते हैं। ओके सो फाइनली गाइस यहाँ पे राइट प्लेयर डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ जो फ्रंट प्लेयर होता है ना ये बंदा ओनली 16 पॉइंट से लॉस होता है और जो डीलर होता है ये बंदा ड्रॉप कर देता है। So again guys card distribute हो चुके हैं एंड इस बार गाइस हमारे पास अगेन सिंगल जोकर ही है। सो अगेन मुझको लगता है कि ड्रॉप ही करना पड़ेगा, लेकिन हाँ अगर प्योर सिक्वेंस रेंज होगी ना सो हम प्ले कर सकते हैं। क्लब में एस आ जाए या फिर डायमंड में एस आ गया है तो रिस्क ले सकते हैं। लेकिन बंदे ने हर्ट किंग डिस्कार्ड किया, लेकिन ये बंदा पिक कर लेता है और हमारे पास देखते हैं। ओके बंदे ने क्लब एस डिस्कार्ड किया, सो पिक कर लेते हैं क्योंकि इसी के साथ हमारी हो चुकी है प्योर सिक्वेंस अरेंज। सो हम डिस्कार्ड कर देते हैं हर्ट में एस। लेकिन अभी देखो हमारे लगभग 40 के अराउंड पॉइंट हैं। सो हम जो है ड्रॉप ड्रॉप सॉरी प्ले तो कर ही रहे हैं, लेकिन अगर किसी बंदे ने डिक्लेयर किया ना तो तब दिक्कत हो जाएगी। लेकिन देखो बंदे ने एस डिस्कार्ड किया और हमने हर्ट में एस डिस्कार्ड कर दिए, यानी कि इस बंदे को ऐसा लगना चाहिए कि हम जो है सीक्वेंस अरेंज कर रहे हैं ना कि सेट। तो, तो ये बंदा डायमंड में एस डिस्कार्ड कर सकता है। सो गलती करने के चांसेस हैं। सो देखते हैं गाइज, मैं सोच रहा हूँ ये बंदा 10 डिस्कार्ड कर देना तो भाई मज़ा ही आ जाएगा। लेकिन ये बंदा देखो डायमंड में 7 डिस्कार्ड करता है। सो हम करते हैं क्लोडे से कार्ड पिक, क्योंकि 7 के अकॉर्डिंग हमारा कुछ नहीं होने वाला। ओके यहाँ पे हमारे पास 9 आ चुका है। सो अब यहाँ पे हम कौन सा कार्ड डिस्कार्ड करें, चलो 6 ही डिस्कार्ड कर देते हैं। वैसे मैं यहाँ पे अगर 10 डिस्कार्ड करूँगा ना तो हमारे पॉइंट जो है हाई रहेंगे। सो मैं यहाँ पे ना 6 डिस्कार्ड कर देता हूँ।
अब सिक्स के अकॉर्डिंग फोर आ सकता है डायमंड में, क्योंकि आपको पता होगा बंदे एक कार्ड छोड़ के एक कार्ड डिस्कार्ड करते हैं। ओके देखो इस बंदे ने सेवन डिस्कार्ड किया, सो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस बंदे की प्योर सिक्वेंस नहीं हुई। और ये बंदा देखो किंग डिस्कार्ड कर रहा है भाई, हमने ये हर्ट एस डिस्कार्ड किया था ना, अब ये बंदा नहीं गलती करने वाला। कोई नहीं, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं। और यहाँ पे हमारे पास क्लब में सेवन आता है, सो मैं सेवन ही डिस्कार्ड कर देता हूँ क्योंकि नाइन ही जोकर है, सो सेवन पिक होने के चांसेस बहुत ही कम है। देखते हैं बंदा पिक करता है या फिर नहीं, मुझे लग रहा है पिक करेगा। देखो टाइम लगा रहा है बंदा, लेकिन पिक नहीं किया। चलो बढ़िया गाइज। और ओके इस बंदे ने सेवन ही डिस्कार्ड कर दिया, क्या पता इस बंदे के पास प्योर सिक्वेंस नहीं हो चुकी होगी तभी सेवन डिस्कार्ड कर रहा है। ओके और यहाँ पे बंदा जो फाइनली हमको डायमंड में डिस्कार्ड कर देता है। सब सीक्वेंस नहीं करके फाइव के साथ कर देते हैं डिक्लेयर, इसी के साथ फिनिश। अब देखते हैं बंदे कितने पॉइंट से लॉस हुए हैं। ओके थर्टी नाइन पॉइंट से ये बंदा लॉस हुआ है। वैसे इस बंदे की एक सीक्वेंस और रेंज हो जाती थी, ये बंदा ट्वेंटी से डाउन पॉइंट कर सकता था। और यहाँ पे ये बंदा जो है शिवा, ये बंदा एटीन पॉइंट से लॉस होता है। चलो बढ़िया भाई। अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं एंड इस बार गाइस हमारे पास सिंगल प्योर सिक्वेंस है और जोकर भी नहीं है, सो हम ड्रॉ भी कर देते हैं भाई, रिस्क क्यों ही लें। एंड इसी के साथ गाइस कर देते हैं बेट स्किप। ओके नहीं तो वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाएगी। सो फाइनली गाइस यहाँ पे डीलर डिक्लेयर कर देता है, I mean second left player, क्योंकि यहाँ पे टू प्लेयर प्ले कर रहे थे और बाकी सभी प्लेयर ने ड्रॉप कर दिया था। और जो है सेकंड राइट प्लेयर ये बंदा भी ओनली ट्वेंटी पॉइंट से लॉस होता है। वैसे इस बंदे को कुछ बेनिफिट तो मिला नहीं खास प्ले करने का। So again guys card distribute हो चुके हैं एंड इस बार गाइस हमारे पास देखा जाए ना तो कार्ड तो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जोकर सिंगल है भाई। सबसे बड़ी दिक्कत ये कि अगर एक जोकर और होता ना तो भाई प्ले कर सकते थे। और यहाँ पे देखो हमारी जो है फर्स्ट राउंड में मेरी बारी है और मुझको ये भी नहीं पता कि यहाँ पे बंदे जो है कौन कौन प्ले करेंगे। सो यहाँ पे वन we one होता सो प्ले कर सकते थे, क्योंकि वहाँ पे प्योर सिक्वेंस नहीं होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते। लेकिन अब यहाँ पे मुझको ये भी नहीं पता कि कौन कौन बंदे प्ले करेंगे और यहाँ पे जितने ज़्यादा प्लेयर एक्टिव रहते हैं सो उतने ही प्योर सिक्वेंस नहीं होने के चांसेस कम हो जाते हैं। ओके यहाँ पे देखो भाई फोर प्लेयर ने ड्रॉप कर दिया, अगर ये बंदा भी ड्रॉप कर देगा तो भाई गलत सीन देखो। और इस बंदे के पास वैसे अच्छे कार्ड थे देखा जाए तो, लेकिन हमारे पास भी अच्छे कार्ड थे। अगर यहाँ मुझको पता होता ना कि ये ये बंदे ड्रॉप करेंगे सो हम ज़रूर प्ले करते। खैर कोई नहीं, अगेन कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं एंड इस बार तो guys again single pure sequence है भाई, सो हम ड्रॉ भी करेंगे एंड बैट स्किप कर देते हैं again. Okay so finally guys यहाँ पे फ्रंट प्लेयर डिक्लेयर कर देता है और यहाँ पे टू प्लेयर प्ले कर रहे थे, फ्रंट प्लेयर और सेकंड राइट प्लेयर।
और यहाँ पे सेकंड राइट प्लेयर जो है डायरेक्ट एलिमिनेट हो जाता है। और फ्रंट प्लेयर के देखो भाई साहब इतने ओपी कार्ड थे, खैर कोई नहीं। अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुके हैं एंड इस बार गाइस काफ़ी ओपी कार्ड हैं, मतलब थ्री जोकर हैं और वैलिड कार्ड भी है हमारे पास। सो प्ले तो हम करेंगे। वैसे हम चाहते तो यही है कि डिक्लेयर भी हम ही करें, बट आपको भी पता है कि फर्स्ट ओवर हमको जब प्योर सिक्वेंस चाहिए, अगर प्योर सिक्वेंस रेंज हो गया तो फिर तो बहुत कुछ कर सकते हैं। सो पहले हम ध्यान करते हैं प्योर सिक्वेंस पे। और यहाँ पे 99 पॉइंट वाला बंदा ही प्ले कर रहा है, क्योंकि ये बंदा तो ड्रॉप नहीं कर सकता। सो देखते हैं भाई क्या होता है, क्योंकि देखो हमारे अगर 20 प्लस पॉइंट लगे तो हम जो है इस राउंड में इजी एलिमिनेट हो सकते हैं, जो कि हम नहीं चाहते। सो देखते हैं भाई क्या होता है। वैसे ये वो ज़्यादा ही टाइम लगा रहा। ओके टेन डिस्कार्ड किया भाई, और यहाँ पे किंग आता है। चलो वैलिड कार्ड तो है हमारे पास। सो मैं भी यहाँ पे क्लब में टेन ही डिस्कार्ड कर देता हूँ, क्योंकि मुझे भी ना टेन के अकॉर्डिंग जे चाहिए और प्योर सिक्वेंस फर्स्ट ओवरऑल चाहिए। ओके, और यहाँ पे रेड प्लेयर दोनों ड्रॉप कर देते। चलो ये बढ़िया गाइस थोड़ा, क्योंकि देखो जितने ज़्यादा प्लेयर एक्टिव रहेंगे उतने ही प्योर सिक्वेंस रेंज होने के चांसेस कम होते हैं। लेकिन गाइस देखा जाए तो हमारे पास वैलिड एंड हाई कार्ड काफ़ी हैं। सो प्योर सिक्वेंस मुझे लग रहा है कि हमारी इजी रेंज हो जाएगी। और ऐसा ही होता है गाइस, ये जो बंदा है डायमंड में ए डिस्कार्ड कर देता है, सो इसी के साथ हमारी प्योर सिक्वेंस रेंज हो चुकी है। सो मैं डिस्कार्ड कर देता हूँ, अब हर्ट में नाइन डिस्कार्ड कर देते हैं, क्योंकि देखो अब हमको जो ओनली सिंगल कार्ड चाहिए डिक्लेयर करने के लिए। बंदा बस पिक ना करे। चलो बढ़िया, पिक तो नहीं किया, लेकिन डिक्लेयर तो हमको ही करना है कैसे भी करके बस। ओके, इस बंदे ने एट डिस्कार्ड किया, एट के अकॉर्डिंग एट, यानी कि ये बंदा फॉलो कर रहा है। वैसे इस बंदे ने एट इस वजह से डिस्कार्ड किया क्योंकि सेवन जोकर है ना, तो बंदा सेट नहीं कर सकता, इस वजह से इसने एट डिस्कार्ड किया। ओके, बंदे ने टू डिस्कार्ड किया भाई, अब तो कोई नहीं, क्लोडेस से कार्ड पिक करते हैं और यहाँ पे जे आता है डायमंड में, सो इसी को डिस्कार्ड कर देते हैं भाई। अब इसका हम क्या ही करेंगे, जे तो हमारे पास यूजलेस ही है। ओके, बंदा नाइन डिस्कार्ड कर रहा है। वैसे हमारे पास देखो किंग एस के लेट, किंग और क्वीन के लेटर कोई कार्ड आए नहीं भाई, पता नहीं किस बंदे के पास है। बस 99 पॉइंट वाला बंदा एक गलती कर देना तो इस बंदे को तो एलिमिनेट होना ही पड़ेगा। बस हमको सिंगल कार्ड ही दे दे कोई, जैसे कि हम जो है सीक्वेंस ऐ करके डिक्लेयर कर पाएँ। कोई नहीं, थ्री डिस्कार्ड कर रहा है, क्लोडे से कार्ड पिक करते हैं और फाइनली, और फाइनली गाइस हमारे पास एस आ जाता है। सो इसी के साथ हमारी सीक्वेंस रेंज हो चुकी है, यानी कि सेकंड लाइफ। सो टू के साथ करते हैं डिक्लेयर, इसी के साथ फिनिश। अब 99 पॉइंट वाला बंदा तो एलिमिनेट होना ही है, इस बंदे को तो कोई नहीं बचा सकता।
और यहाँ पे सेवेंटी एट पॉइंट वाला बंदा जो है ना, ये बंदा ओनली फोर्टीन पॉइंट से लॉस होता है। चलो बढ़िया, अब देखो हमारे पास ऑप्शन है, अब हम जो है गलती यहाँ पे करने वाले हैं। पता नहीं मेरे दिमाग में क्या ही आता। वैसे देखो इस बंदे को सिंगल कार्ड चाहिए था, अगेन गाइस कार्ड डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। अब देखो गाइस कार्ड कितनी मेरे पास ओपी है, टू जोकर है और वैलिड एंड हाई कार्ड है। लेकिन पता नहीं यहाँ पे मेरे दिमाग में क्या ही आता कि यहाँ पे मैं ड्रॉ भी कर देता हूँ। अब मुझे यहाँ पे बाद में रियलाइज़ होता है कि यहाँ पे मुझको प्ले करना चाहिए था और यहाँ पे मैं फर्स्ट प्राइज़ ले सकता था, लेकिन पता नहीं मैं क्या ही बोलूँ भाई। अब मैं यहाँ पे अपनी गलती मान रहा हूँ कि मेरे से यहाँ पे एक बहुत बड़ी गलती हुई है, क्योंकि यहाँ मैं फर्स्ट प्राइज़ ले सकता था। लेकिन यहाँ पर मैं ये भी सोच रहा था कि अगर प्योर सिक्वेंस रेन ही ना हुई तो हम जो है कुछ अमाउंट विन करेंगे तो वो भी हमारे हाथ से चला जाएगा। सो इस वजह से यहाँ पे मैं ड्रॉप कर देता हूँ। अब देखो जो मैं पिछला राउंड की बात करूँ तो वहाँ पे मैंने रिस्क ले लिया था, मेरे पास प्योर सिक्वेंस भी नहीं थी, लेकिन यहाँ पे पता नहीं मेरे दिमाग में क्या ही आता है कि मैं ड्रॉ भी कर देता हूँ। खैर कोई नहीं, अब यहाँ पे इसी के साथ साथ हम करते हैं बैट स्किप, देखते हैं यहाँ पे कौन डिक्लेयर कर पाता है। ओके सो फाइनली गाइज यहाँ पे हंड्रेड पॉइंट वाला बंदा डिक्लेयर कर देता है और इसी के साथ यहाँ पे डीलर और 92 पॉइंट वाले बंदे जो होते हैं ना, ये बंदे इस राउंड में डायरेक्ट एलिमिनेट हो जाते हैं। अब देखो इस बंदे के पास सिंगल जो करता है और ये बंदा डिक्लेयर कर रहा है। खैर कोई नहीं, अब होगी गलती, क्या ही कर सकते हैं। और ये बंदा हमको करता है स्प्लिट पैक रिक्वेस्ट सेंड, सो हम जो एक्सेप्ट कर लेते हैं। खैर कोई नहीं, कुछ तो अमाउंट विन हुआ। सो अगर गाइस आपको गेम प्ले अच्छा लगा होगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट गेम प्ले वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय।